है ना बहुत सारा आत्याचार हमारे देश में हुआ एक बात बताईए जब द्रापदी की साड़ी खिच रही थी उस समय आधी से जाधा साड़ी तो तर चुकी थी सामने कौन बैठा था पांडव, गुरुद्राणाचार, पितामा सब बैठे थी फिर भी भगवान आए, नहीं आए कब आए भगवान, जब द्रापदी ने भगवान को पुकारा, क्या बनके, बहन बनके उस प्रेम से, उस रद्धा से तो भगवान को प्रहलाद जी ने पुकारा तो खंबे से आए, नर्सी जी ने पुकारा तो नानीवाई का मायरा भर ने आए मीरावाई की समाधी कहीं नहीं है मीरावाई द्वारे काधीश के मुhn में समा गई भगवान आते हैं अब एक आपके समझ जानकरी में एक बात बता दू एक नाई था सेविंग करने वाला आप saving तो कराती होगे एक नाई था वो saving सबकी करता था एक बाबा जी आए अरे बोले कोई नाई भाई तो होते ही नहीं है नाई होता तो मेरी डाड़ी तिनी बड़ी कैसे हो जाती नाई बोला भाई साब डाड़ी तो इसलिए बड़ी होगे क्योंकि आप हमारे पास नहीं आए, आप आते और अपनी डाढी बनवाते तो हम आपकी सेविंग करते हैं, आप आए नहीं, अब आए नहीं उचिला रहे हैं, नहीं तो होता ही नहीं, नहीं होता है, आपको जाना पड़ेगा, उसी प्रकार भगवान होते हैं, उस भाव उस जिनने पुकारा है उन्हें प्राप्त हुए है भगवान और अत्याचार देखो भगवान ने तो नहीं कहा था कि तुम आपस में लड़ो क्यों लड़े आपस में लड़ने का क्या है आपस में क्यों लड़े हमारे यहां कि राजा महराज आपस में लड़ गए भगवान ने थोड़ी सिखाया है कि तुम आपस में हमारे यहां सिखाया कि जहां सुमती तहां संपति ना ना जहां कुमती तहां विपति आप हमारी बात एक बेटा यदि अपने बाप की बात मानेगा तो बाप गलत तो नहीं बताएगा ना सही बताएगा तो हमारे सास्तरों ने समझाया गीता में समझाया भगवान ने रामचर इत्मानस में चौपाई है संगठित रहो यदि संगठित रहेंगे तो कोई हमारी तरफ नजर नहीं उठाएगा आख नहीं उठाएगा और विखर जाओगे तो फूट डालो सासन करो जहां विखर गया तो उसका तो लाव यह यह जो अत्याचार हुआ है वो भगवान ने नहीं कराया ना भगवान ने किया वो हमारी